Hello students, welcome back to my YouTube channel. तो बच्चे सबसे पहले हमने किया था artificial methods of vegetative propagation, जो क्लास प्लस टू का टॉपिक है, चैप्टर फर्स्ट का टॉपिक है, ठीक है। तो उसमें हमने किया था कटिंग किया था, लेकिन उसके फर्दर कुछ और भी टॉपिक्स हैं और भी इसके टाइप्स हैं, ठीक है, आर्टिफिशियल मेथड्स में। अब हम सेकेंड टाइप करेंगे आज, that is called as layering, ठीक है, लेयरिंग की टाइप करेंगे। तो अब देखेंगे कि लेयरिंग की हेल्प से हम कैसे एक नए प्लांट की फॉर्मेशन कर सकते हैं, लेकिन जहाँ पर जो लेयरिंग मेथड करेंगे it is of two types, ठीक है। लेयरिंग जो है वो टू टाइप्स की है, लेकिन लेयरिंग होती क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले इसकी टाइप पता होनी चाहिए सभी बच्चों की, टाइप्स कौन सी है। एक तो है MOUND LAYERING, एक तो है air layering. Air layering is also known as goottee, ठीक है। लेयरिंग बच्चे ये artificial methods are very important, सभी के सभी आपको मेथड्स पता होने चाहिए। कोई भी एग्जाम में आ सकता है, चाहे आपको लॉन्ग में सिक्स मार्क का पूरा पूरा टॉपिक आ सकता है, फोर मार्क में आ सकता है, टू मार्क में आ सकता है, वन मार्क में भी आ सकता है, तो आपको पता होना चाहिए। तो जो लेयरिंग है वो टू टाइप्स की है, एक तो है MOUND LAYERING, एक तो है AIR LAYERING। तो सबसे पहले हम करेंगे MOUND LAYERING, ये वाली लेयरिंग। तो MOUND LAYERING क्या है, अब देखो ये वाला डायग्राम, ठीक है। तो MOUND LAYERING में हमने क्या करना है, सबसे पहले वो वाला प्लांट यूज करना है जिसकी ब्रांचेस कहाँ पर हो, नियर टू द अर्थ। जैसे ये वाली स्टेम होगी, ये यहाँ पर ब्रांचेस हैं, नियर द सॉइल है। तो हमने क्या किया, एक प्लांट सेलेक्ट कर लिया जिसकी ब्रांचेस क्या होंगी, लोअर ब्रांचेस होंगी। तो फर्स्ट स्टेप क्या होएगा, जो उसकी लोअर ब्रांचेस है उसको हमने बेंड डाउन कर लिया, टिल्ट कर लिया, टेढ़ा कर लिया। तो टेढ़ा इसको डिफोलिएट ऐसे किया कि ये वाला जो पोर्शन होएगा ना वो सॉइल के अंदर होना चाहिए और ये वाला जो पोर्शन है वो सॉइल के बाहर होना चाहिए। ऐसे हमने करना है। फर्स्ट स्टेप क्या करना है, हमने एक प्लांट चूज करना है, ऐसा प्लांट चूज करना है जिसकी जो ब्रांचेस हो लोअर ब्रांचेस हो, मींस नीचे की तरफ हो, और हमने लोअर ब्रांचेस को ऐसे डिफोलिएट कर देना है, मींस बेंड डाउन कर देना है, टिल्ट कर देना नीचे को, ठीक है। तो ये वाला जो पोर्शन होना चाहिए सॉइल के अंदर होना चाहिए, ये वाला टिल्ट पोर्शन, और ये वाला पोर्शन सॉइल के बाहर होना चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, ये वाला जो टिल्ट बेंड डाउन वाला पोर्शन है इसको हम डिफोलिएटेड पोर्शन बोलते हैं, ये वाले को। यहाँ पर हम एक कटिंग देंगे, मीन इंजरी देंगे यहाँ पर, ठीक है। तो उसके बाद आप क्या देखोगे, यहाँ पर किसकी फॉर्मेशन होएगी, एडवेंटिशियस रूट्स की। तो डेफिनेटली जब एडवेंटिशियस रूट्स राइज होंगी तो it will grow into a new plant. अब ये देखो यहाँ पर, यहाँ पर किसकी फॉर्मेशन होगी, रूट्स की फॉर्मेशन होगी। तो बच्चे लिखोगे हम कैसे, तो कैसे लिखोगे आप, तो बता दीजिए। MOUND LAYERING में so it is a most common method है, तो एक हो गया। तो lower branch of stem is bend down, तो अब देखो ये वाली लोअर ब्रांच जो है उसको हमने बेंड डाउन कर लिया, नीचे की तरफ कर लिया, ठीक है। तो बेंड डाउन करने के बाद दैट इज पार्शियली डिफोलिएटेड, टेढ़ा किया हुआ है। तो जो टेढ़ा पोर्शन है वहां पर हमने क्या दी, इंजरी। इंजरी मीन्स हमने कुछ कटिंग की यहाँ पर, ये वाला डिफोलिएटेड पोर्शन है, यहाँ पर हमने इंजरी की, कुछ कटिंग की हमने। तो जब कटिंग की तो यहाँ पर क्या होएगा, after few days a packed portion develop the adventitious roots. कुछ डेज के बाद यहाँ पर किसकी फॉर्मेशन होएगी, रूट्स की। Here you can see roots की फॉर्मेशन होनी स्टार्ट हो जाएगी। तो जब रूट्स की फॉर्मेशन होनी स्टार्ट हो जाएगी तो हमने क्या करना है कि जो रूटेड ब्रांचेज है, ठीक है, रूट वाला पोर्शन उसको कट किया, उसको सेपरेट किया पेरेंट प्लांट से, तो उसकी तरफ से हमने क्या किया, सॉइल में रख दिया, so it is able to grow into a new plant. तो को-, कोई भी एग्जांपल आप ले सकते हो, जैसे जैस्मिन, ग्रेप हो गया, वाइन हो गया, चेरी हो गया। तो ये हो गया हमारे पास MOUND LAYERING। एक बार दोबारा हम रिपीट करेंगे बच्चे कि इसमें हमने MOUND LAYERING में वो वाले प्लांट सेलेक्ट करने हैं जिसकी ब्रांचेस नीचे की तरफ हो, ठीक है, सॉइल के नीचे की तरफ हो, ठीक है, जिसको हम प्रॉपरली नीचे बेंड डाउन कर सकते हैं। तो सबसे पहले उसकी जो सबसे नीचे वाली ब्रांच होगी उसको हमने बेंड डाउन कर लिया, टेढ़ा कर लिया, और ये वाला पोर्शन जो है, ठीक है, डीफॉलिएटेड पोर्शन जो सॉइल में होना चाहिए, लेकिन ये वाला अपर पोर्शन जो है उस ब्रांच का वो बाहर होना चाहिए, सॉइल के बाहर। तो यहाँ पर उसके बाद फ्यू डेज के बाद रूट्स की फॉर्मेशन होनी स्टार्ट हो जाएगी। Here you can see root की फॉर्मेशन होगी, तो रूट्स को हमने क्या कर लिया, इससे कट कर लिया, ये वाला पोर्शन कट कर लिया, सॉइल में रख दिया, so it will able to grow into new plant. So this is a mound layering। तो उसके बाद हम करेंगे air layering which is known as goottee, ये वाला, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे, वो वाला प्लांट सेलेक्ट करेंगे, जैसे हर्ब्स होगी, श्रब्स होगी, ठीक है। तो वो वाला प्लांट लेंगे जिसकी जो ब्रांचेस नियर द ग्राउंड मत हो, ठीक है, ग्राउंड के नियर नहीं होनी चाहिए, इस टाइप का हमने प्लांट सेलेक्ट करना है। तो ठीक है, ये तो होगी स्टेम और ये वाली होगी ब्रांच। तो हमने एक ब्रांच सेलेक्ट की, तो उस ब्रांच में से सबसे पहले हमारा क्या स्टेप होएगा, रिंग ऑफ बार्क को रिमूव कर दिया। मीन्स ये वाली हमारी ब्रांच है तो इसका हमने ऐसे वाला पोर्शन, ऊपर वाला पोर्शन को रिमूव कर दिया, ring of bark is remove. जब हमने रिंग ऑफ बार्क को रिमूव कर दिया, उसके बाद हमने क्या करना है, एक पॉलीथीन बैग लेना है। उस पॉलीथीन बैग में हमने कितना सारा सामान डालना है, जैसे हो गया, अ, मॉस होगी, ठीक है, या ग्रास हो गया, कॉटन होगी, उसके अंदर वाटर होएगा, सभी चीज़ों का मिक्सचर लेकर सारा का सारा, ठीक है, पॉलीथीन बैग में डालकर इसको हमने रैप कर देना। जैसे आप कैंडी खाते हो, टॉफ़ी वगैरह खाते हो ना, जो टॉफ़ी को जैसे कवर किया होता है, ठीक है, रैपर से, तो ऐसे ही हमने ये वाला पोर्शन को रैप कर देना है, जिस, जिसके ऊपर हमने रिंग ऑफ बार्क को रिमूव कर दिया, तो इस पोर्शन को हमने इन सारी चीज़ों की हेल्प से रैप कर दिया। तो वो ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, ये वाला पेपर जो हमने पॉलिथीन बैग लेना ना, वो ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। ट्रांसपेरेंट इसलिए होना चाहिए ताकि हमें अंदर की कंडीशन पता चल सके। तो जब हमने देखा कि इसके अंदर रूट्स की डेवलपमेंट होगी, मीन्स एडवेंटिशियस की डेवलपमेंट होगी, तो हमने क्या करना है, इस पॉलिथीन बैग को ओपन कर देना है, रिमूव कर देना है। तो ये वाला पोर्शन जो रूट वाला है इसको निकालना है, ठीक है। इसको हमने सॉइल के बीच में रख दिया, सॉइल के बीच में डाल दिया, so it is able to develop into a new plant, ठीक है जी। तो एक बार दोबारा देखो, सबसे पहले हमने क्या करना है कि वो वाला प्लांट सेलेक्ट करना है जिसकी lower branches near the ground नहीं होनी चाहिए। तो एक ब्रांच सेलेक्ट की, ये वाली ब्रांच हमने सेलेक्ट कर ली। उससे पहले हमने क्या किया, रिंग ऑफ बार्क को रिमूव कर दिया और जहाँ से हमने रिंग ऑफ बार्क को रिमूव कर दिया इस पोर्शन को बच्चे हमने कवर करना है with the help of different things. जैसे हो गया ये देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर कि बहुत सारी चीज़ों के साथ हमने कवर करना है, जैसे मॉस हो गया, जैसे क्ले होगी, ठीक है, काउ डंग हो गया, हे, कॉटन, वाटर, इन सभी चीज़ों को हमने किसमें डाला, पॉलीथीन शीट में डाला। पॉलीथीन शीट में डालकर तो हमने इस पोर्शन को हमने कवर कर दिया, ये वाला ऐसे कवर कर दिया। तो जब हमने देखा फ्यू डेज के बाद कि इसमें एडवेंटिशिया रूट्स की डेवलपमेंट होगी तो हमने ये वाला पोर्शन कट कर दिया, सॉइल के बीच में डाल दिया, so it is able to develop to a new plant. तो अब देखो हमने लिखना कैसे है। So this method is commonly employed in case of shrubs and trees which do not possess branches near the ground. एक तो शर्त होगी कि वो वाली ब्रांचेस नियर द ग्राउंड नहीं होनी चाहिए। तो सबसे पहले हमारा मेन क्या होएगा, रिंग ऑफ बार्क को हमने रिमूव कर दिया, तो उस रिमूव्ड वाले पोर्शन को हमने कवर कर दिया इन सभी चीज़ों के साथ, पॉलिथीन शीट के साथ। सो, जो रैप्ड पोर्शन है उसको हम goottee बोलते हैं। जैसे ये वाला पोर्शन है इसको हम क्या बोलते हैं, goottee बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें किसकी फॉर्मेशन होगी, रूट्स की। जैसे आप ये वाला पोर्शन देख सकते हो, रूट्स की डेवलपमेंट होनी स्टार्ट हो जाएगी विद इन मंथ और टू, एक या दो महीने में रूट्स की डेवलपमेंट होनी स्टार्ट हो जाएगी। जब हमने देख ली रूट्स देख ली बननी स्टार्ट होगी तो हमने इस पोर्शन को कट किया, सॉइल में रख दिया, so it is able to develop into a new plant. Example लेंगे हम, जैसे ऑरेंज, लेमन लिख सकते हो या लीची वगैरह लिख सकते हो। बच्चे आप अपने ये वाले मेथड अपने घरों में भी कर सकते हो, ठीक है जी। So now this is the end of the topic, thank you.